Today we discuss chapter six money. Money में हमको ये समझना होगा, देखिए हंड्रेड पैसा हंड्रेड पैसा इक्वल कितना होता है? वन रुपी ठीक है? हंड्रेड पैसा इक्वल वन रुपी और दो फिफ्टी पैसा मिलके क्या बनता है? दो फिफ्टी पैसा मिलके बनता है हंड्रेड पैसा। और हंड्रेड पैसा कितना होता है? वन रुपीज ओके ऐसे ही अगर फोर ट्वेंटी फाइव पैसे मिलेंगे, देखिए टू ट्वेंटी फाइव पैसे मिलेंगे तो twenty five plus twenty five fifty पैसा, ठीक है? फिर इसमें एक ट्वेंटी फाइव और ऐड करेंगे तो बनेगा सेवेंटी फाइव पैसा, और अगर एक ट्वेंटी फाइव और ऐड करेंगे तो ये बनेगा हंड्रेड पैसा। तो हंड्रेड पैसा इक्वल कितना होता है? हंड्रेड पैसा इक्वल होता है आपका वन रुपीज समझ गए? देखिए हंड्रेड पैसा इक्वल होता है वन रुपीज और फिफ्टी पैसा प्लस फिफ्टी पैसा कितना होता है? दो फिफ्टी को ऐड करते तो कितना होता है? हंड्रेड। तो फिर हंड्रेड पैसा equal one rupee. Same twenty five पैसा प्लस ट्वेंटी फाइव पैसा कितना होता है? देखिए ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो कितना होगा? फिफ्टी पैसा। ऐसे ही इस ट्वेंटी फाइव और इस ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो कितना होगा? फिफ्टी पैसा। तो दो फिफ्टी मिलके कितना होता है? हंड्रेड पैसा। और हंड्रेड पैसे का कितना होता है? एक रुपया। अब देखिए हम ना प्रैक्टिस क्वेश्चंस करते हैं। Okay, now come to question number one. Amount shown here is, जो यहाँ पे अमाउंट दी गई है ये कितनी है? तो देखिए ट्वेंटी, ट्वेंटी में ट्वेंटी ऐड करेंगे कितना होगा? फोर्टी। फोर्टी में टेन ऐड करेंगे फिफ्टी, फिफ्टी में फाइव ऐड करेंगे तो कितना होगा? फिफ्टी फाइव। तो देखिए फिफ्टी फाइव कहाँ है? Twenty, fifty, thirty five, fifty five. तो क्या होगा answer? Fifty five. Now come to question number two. Which one of the following set of coins worth rupees seventy five? हमें बताना है कि इसमें से जो ये है किसकी वैल्यू जो है सेवेंटी फाइव रुपीज है। अब हमें कैलकुलेट करना है। देखिए ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी कितना होता है? Forty. Forty plus twenty sixty, sixty plus five sixty five. So ये तो इनकरेक्ट है क्योंकि हमें कितने का चाहिए? सेवेंटी फाइव। हम नेक्स्ट देखते हैं। फिफ्टी, फिफ्टी में ट्वेंटी ऐड करेंगे कितना हो गया? सेवेंटी। सेवेंटी में फाइव ऐड करेंगे seventy five. So option B is correct. Now come to question number three.
Dash is enough to buy a geometry box. Means कितनी रुपीज हमें इनफ होगी ज्योमेट्री बॉक्स खरीदने के लिए। तो देखिए ज्योमेट्री बॉक्स का प्राइस कितना है, ज्योमेट्री बॉक्स का प्राइस है नाइन्टी फाइव रुपीज। तो देखिए अगर हमें एक ज्योमेट्री बॉक्स खरीदना है नाइन्टी फाइव रुपीज का, तो या तो हमारे पास नाइन्टी फाइव रुपीज होने चाहिए या उससे ज्यादा होने चाहिए, क्योंकि अगर कम होंगे हमारे पास नाइन्टी फाइव से तो शॉपकीपर क्या हमें ज्योमेट्री बॉक्स देंगे? नहीं देंगे। अगर आपके पास ज्यादा होंगे तो वो आपको रिटर्न कर देंगे, बट कम होंगे तो आपको वो ज्योमेट्री बॉक्स नहीं देंगे। तो उसके लिए हमें कितने रुपीज चाहिए होंगे? Fifty? No. Ninety? No. Hundred? Yes, हमें हंड्रेड रुपीज की रिक्वायरमेंट होगी। तो हम शॉपकीपर अंकल को हंड्रेड रुपीज देंगे, वो हमें नाइन्टी फाइव रुपीज का ज्योमेट्री बॉक्स दे देंगे और हमें फाइव रुपीज रिटर्न भी करेंगे, क्योंकि ज्योमेट्री बॉक्स नाइन्टी फाइव रुपीज का है। So option C is correct. Now come to question number four. Aditi wants to exchange her twenty rupee note with some coins. Aditi के पास एक ट्वेंटी रुपीज का नोट है और वो उसे एक्सचेंज करना चाहती है कुछ कॉइन्स से। Which set of coins can she take? तो इसमें से कौन सा सेट ऑफ कॉइन्स है कि वो लेगी? उसे ट्वेंटी रुपीज का एक्सचेंज चाहिए ना, तो हमें देखना है कि कौन ट्वेंटी रुपीज है। देखिए ten, ten one eleven, eleven five, eleven में फाइव ऐड करेंगे कितना हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू ऐड करेंगे eighteen. So this is incorrect क्योंकि हमें तो ट्वेंटी रुपीज चाहिए। अब नेक्स्ट काउंट करते हैं, फाइव, फाइव में टू ऐड करेंगे सेवन, सेवन में टू ऐड करेंगे नाइन प्लस वन, तो कितना हो गया टेन। सो ये भी इनकरेक्ट है। अब हम सी ऑप्शन देखेंगे, ten, ten plus five fifteen, fifteen and two seventeen, seventeen and two nineteen, nineteen plus one twenty. So वो इस कॉइन से अपना ट्वेंटी रुपीज का नोट एक्सचेंज करेगी। Come to question number five, how much amount is shown below. ये जो नीचे दिए अमाउंट ये कितनी है? तो देखिए ऐसे करेंगे, सबसे पहले हम बड़ा, सबसे बड़ा नोट चूज करेंगे। तो देखिए फिफ्टी, फिफ्टी में फिर ट्वेंटी ऐड करेंगे कितना हो गया सिक्सटी, सेवेंटी, सेवेंटी में टेन ऐड करेंगे एट्टी, एट्टी में फाइव ऐड करेंगे एटी फाइव। तो ये कितनी अमाउंट है एटी फाइव। तो देखिए एटी फाइव कौन है, फर्स्ट में लिखा हुआ है एटी फाइव। और देखिए अगर आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, फाइव में टेन ऐड करेंगे तो कितना हो गया फिफ्टीन, फिफ्टीन में ट्वेंटी ऐड करेंगे तो कितना हो गया, देखिए फिफ्टीन में पहले ट्वेंटी ऐड कीजिए, टेन ऐड कीजिए तो हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में टेन ऐड करेंगे थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव में फिफ्टी ऐड करना है तो थर्टी फाइव में टेन ऐड करेंगे फोर्टी फाइव, फिर टेन ऐड करेंगे फिफ्टी फाइव, फिर टेन ऐड करेंगे सिक्सटी फाइव, फिर टेन ऐड करेंगे सेवेंटी फाइव, फिर टेन ऐड करेंगे एट्टी फाइव। तब ऐसे भी कर सकते हैं, बट इसमें आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। सबसे पहले आप देखिएगा सबसे बड़ा नोट कौन सा है, उससे आप कैलकुलेट किए कीजिएगा, उससे आपको इजी रहेगा। ओके, सो इसका आंसर होगा eighty five. Now come to question number six, which of the following cost the most. ये बोलता है कि इसमें से जो नीचे आइटम दिए गए हैं उसमें से सबसे ज़्यादा कॉस्ट किसकी है। तो देखिए मोस्ट दिया है तो सबसे ज़्यादा, और अगर लीस्ट दिया होता तो सबसे कम। तो देखिए ये है टू हंड्रेड रुपीज़ का, ये है वन फिफ्टी रुपीज़ का, ये है हंड्रेड रुपीज़ का, ये है फिफ्टी रुपीज़। तो बताइए सबसे ज़्यादा कॉस्ट किसकी है? सबसे ज़्यादा कॉस्ट है बैग की, कितनी है? Two hundred. Okay, so answer is A. Now come to question number seven, which amount is less than fifty. हमें बताना है कि कौन सी अमाउंट फिफ्टी से कम है। This is twenty, this is hundred, this is five hundred, this is fifty, seventy, seventy five. तो बताइए फिफ्टी से लेस कौन है? Twenty. Twenty is less than fifty. Now come to question number eight, amount shown here is. ये जो अमाउंट दी है कितनी है, देखिए आप अच्छे से और बताइए कितनी है अमाउंट। देखिए फिफ्टी, फिफ्टी में टेन ऐड करेंगे सिक्सटी, सिक्सटी में टू ऐड करेंगे सिक्सटी टू। तो सिक्सटी टू कहाँ है देखिए, ये क्या लिखा हुआ है नंबर वन पे, seventy two, eighty two, twelve, sixty two. So answer is sixty two. Now come to question number nine, Siddharth pays rupees eighty for football and dash. Siddharth ने पे किए एट्टी रुपीज किसके लिए? एक फुटबॉल के लिए, जो कि फुटबॉल का प्राइस कितना था, थर्टी रुपीज। और, और उसने क्या परचेज किया, देखिए एक सिक्सटी रुपीज का टेडी परचेज किया, कि वन फोर्टी रुपीज का बैट परचेज किया, वन ट्वेंटी फाइव रुपीज की कार परचेज की, कि फिफ्टी रुपी की बाईसाइकिल। तो देखिए टोटल उसने एट्टी रुपीज पे, पे किए और थर्टी रुपीज की तो उसने फुटबॉल खरीद ली। अब उसके बाद कितने रुपीज बचे बताइए। तो देखिए उसके पास अब रुपीज बचे एट्टी रुपीज तो टोटल थे, और उसने थर्टी रुपीज की फुटबॉल खरीद ली, ठीक है। तो कितने बचे, जीरो में से जीरो माइनस हुआ जीरो, एट में से थ्री माइनस हुआ फाइव। अब उसके बाद कितने रुपीज बचे, फिफ्टी रुपीज। अब वो फिफ्टी रुपीज में क्या परचेज कर सकता है, अब वो फिफ्टी रुपीज में बाईसाइकिल परचेज कर सकता है। Okay, now come to question number ten, Hirda Hridan wants to buy aeroplane. एक एरोप्लेन बाय करना चाहता है, इसकी कॉस्ट कितनी है? Fifty five rupees. He has rupees forty, उसके पास फोर्टी रुपीज हैं। How much more money does he does he need to buy the toy? उसको और कितनी मनी चाहिए टॉय को बाय करने के लिए? तो देखिए फोर्टी रुपीज तो उसके पास हैं, अभी कितने रुपीज चाहिए उसको? Forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three, fifty four, fifty five. तो उसको कितने रुपीज और चाहिए? उसको फिफ्टीन रुपीज और चाहिए, क्योंकि उसके पास फोर्टी रुपीज तो ऑलरेडी हैं। सो उसको फिफ्टीन रुपीज और चाहिए। तो देखिए फोर्टी में फिफ्टीन ऐड करेंगे तो हो जाएगा फिफ्टी फाइव, फिर वो अपना ये टॉय बाय कर सकेगा। डायरेक्शन इलेवन ट्वेल्व, तो हमें इलेवन ट्वेल्व क्वेश्चन जो है इस डायरेक्शन को देख के करना है। Look at the price of each article and answer the following question. हमें ये आर्टिकल के प्राइस देखने हैं और आंसर करने हैं। देखिए बलून कितने का है? फाइव रुपीज का। आइसक्रीम कितने की? टेन की। टॉफी टू रुपीज की। इरेजर थ्री रुपीज का। पेंसिल फोर रुपीज की। शार्पनर टू रुपीज का। तो ये बोल रहा है how much do you have to pay to buy an ice cream cone and two pencils. तो वो कह रहा है कि हमको कितना पे करना पड़ेगा एक आइसक्रीम को बाय करने के लिए और टू पेंसिल्स को। तो देख एक आइसक्रीम की प्राइस कितनी है? टेन रुपीज। ठीक है, एक आइसक्रीम की प्राइस टेन। अब टू पेंसिल्स की प्राइस कितनी होगी? देखिए एक पेंसिल की प्राइस है फोर रुपीज, तो अगर हमें टू पेंसिल्स चाहिए तो हम फोर में फोर और ऐड कर देंगे, तो फोर में फोर ऐड करेंगे तो कितना होगा बताइए? फाइव सिक्स सेवन एट, तो एट। तो टू पेंसिल्स का प्राइस कितना होगा? एट रुपीज। अब इन दोनों का टोटल प्राइस कितना होगा? टेन में एट ऐड करेंगे तो ten plus eight equals eighteen. तो आइसक्रीम और दो पेंसिल खरीदने के लिए उसको कितने रुपए की रिक्वायरमेंट होगी? Eighteen rupees. Okay, now come to question number twelve. How much do you have to pay buy three toffees and one balloon? वो कह रहा है कि थ्री टॉफी और वन बलून खरीदने के लिए उसको कितने पैसे लगेंगे? देखिए वन बलून तो है आपका फाइव रुपीज का, ठीक है, और थ्री टॉफीज कितनी की होंगी? देखिए वन टॉफी आपकी टू रुपीज की है, तो टू टॉफीज कितने की होंगी? फोर रुपीज की, और थ्री टॉफीज कितने की होंगी? सिक्स रुपीज की। ओके, सो इसमें फाइव में सिक्स ऐड कर देंगे तो सिक्स प्लस फाइव कितना होता है? इलेवन। तो उसको थ्री टॉफीज और बलून बाय करने के लिए इलेवन रुपीज की रिक्वायरमेंट होगी। Okay, now come to question number thirteen.
Which of the following shows the least amount? Least amount मतलब सबसे कम अमाउंट कौन सा शो कर रहा है। देखिए ये कितना है, फाइव टेन इलेवन, ये है इलेवन रुपीज हैं। लीस्ट मतलब सबसे कम, तो इसलिए हमको चारों को देखना पड़ेगा। ट्वेंटी प्लस फाइव कितना हो गया, twenty five. Ten plus five fifteen, fifteen plus two seventeen. अब इसको देखिए टू, टू में टू ऐड करेंगे फोर, फोर में टू ऐड करेंगे सिक्स, सिक्स में टू ऐड करेंगे एट, एट में वन ऐड करेंगे नाइन। तो अब देखिए इन सब में लीस्ट कौन सी है, तो इन सब में लीस्ट है nine. So option D is correct. Now come to question number fourteen. How many ten rupees note make eighty? तो हमें कितने टेन रुपीज के नोट मिलके एट्टी बनाते हैं? तो देखिए एक टेन रुपीज का नोट मान लीजिए ये हो गया वन, टेन, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर फोर्टी, फिर फिफ्टी, फिर सिक्सटी, फिर सेवेंटी, फिर एट्टी। अब देखिए काउंट करते हैं हम कितने नोट्स हुए, one two three four five six seven eight. तो उसको कितने नोट चाहिए, एट नोट चाहिए। ठीक है, आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। आप देखिए ऐसे लिखिएगा, देखिए टेन रुपीज हो गया, ठीक है, फिर टेन में टेन ऐड करेंगे ट्वेंटी, फिर टेन ऐड करेंगे थर्टी, फिर टेन ऐड करेंगे फोर्टी, फिर टेन ऐड करेंगे फिफ्टी, फिर टेन ऐड करेंगे सिक्सटी, फिर टेन ऐड करेंगे सेवेंटी, फिर टेन ऐड करेंगे एट्टी। अभी सारे टेन रुपीज के नोट अभी इन्हें काउंट करते हैं कितने नोट चाहिए हमको, one two three four five six seven eight. तो कितने नोट्स चाहिए, eight notes. Okay, so answer is eight. अब हम रिमेनिंग क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
Like, share and subscribe the channel for more informative videos. Thank you.